Subscribe करें स्टडी नॉलेज चैनल को और बेल आइकन दबाएँ सबसे पहले वीडियोस पाने के
हेलो नमस्कार, माइसेल्फ अनिल कुमार यादव सूरज। स्टूडेंट, यदि आप हमारे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप हमारे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जा सकते हैं। यदि आप हमारे सेकंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिख रहा है, इस लिंक पे क्लिक करके आप हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। यदि आप अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं और आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप को लिंक पर क्लिक करके व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का।
हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत करते हैं फिर से। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं समाकलन integration. प्रश्नावली 7.6 भाग वन बनाया जा रहा है, खंडशः समाकलन जो कि इसमें बताया जाएगा। प्रश्नावली 7.6 में खंडशः समाकलन पूछा गया है और यहाँ से हम खंडशः समाकलन को बताने की कोशिश करेंगे और उम्मीद करते हैं आपको पूरी वीडियो समझ में आएगा। अगर देखेंगे तब, यदि वीडियो नहीं देखते हैं पूरा तो समझ में नहीं आएगा। चलिए शुरू करते हैं। खंडशः समाकलन क्या होता है और कैसे हल करेंगे, कैसे हम पहचानेंगे कि ये खंडशः समाकलन ही होता है। तो सबसे पहले हम थोड़ा सा बेसिक बता देते हैं, उसके बाद आपके NCERT बुक से एक एक क्वेश्चन बताना शुरू करते हैं। तो जो नए स्टूडेंट है और सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिएगा, क्योंकि आपको अपडेटेड हर प्रश्नावली मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बेसिक बताते हैं। देखिए, खंडशः समाकलन नाम से पता चला, खंडशः मतलब खंड खंड में बांट कर करना। जैसे अगर x cos x किसी क्वेश्चन को हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल के तौर पे, हम इसको सॉल्व नहीं करेंगे, हम बस समझा रहे हैं। देखिए x cos x ये दो फलन की तरह दिख रहा है, प्रथम और सेकंड दिख रहा है, तो ये खंड खंड दो भागों में है, तो इसका अगर समाकलन करते हैं तो वो खंडशः समाकलन कहा जाएगा। लेकिन इसका एक रूल होता है, कैसे सरल करेंगे और कैसे हम पहचानेंगे कि ये खंडशः समाकलन होता है। तो ध्यान से समझिएगा, जब दो फलन हो, ध्यान से समझिएगा फलन होने चाहिए, ऐसा नहीं है कि थ्री एक्स थ्री एक्स है तो इसको प्रथम मान लो और इसको सेकंड, तो ये फलन नहीं है। थ्री हमारा क्या है, अचर है, ये फलन नहीं है और ये हमारा एक फलन है, तो फलन होना चाहिए वो भी दो। तो आपको समझ में आ गया कि जब दो फलनों का गुणा का संबंध आता है तो वहां पे हमें यूज करना है खंडशः समाकलन का। आप पहचान गए। जैसे फॉर एग्जांपल किसी और को देते हैं, जैसे x log x. अब देखिए ये प्रथम फलन है और ये सेकंड फलन है, दोनों फलन ही होने चाहिए। जब दोनों फलन है तो उस तरह से हम कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच में एक गुणा का संबंध दिख रहा है, और जब गुणा का संबंध आता है तो उसका समाकलन अगर करेंगे तो वो हमें खंडशः समाकलन द्वारा करना पड़ेगा। अब हम बताते हैं खंडशः समाकलन को कैसे करेंगे, इसके लिए क्या फॉर्मूला यूज होता है और क्या स्टेप बाय स्टेप कैसे हल करते हैं, चलिए बताते हैं। तो सबसे पहले हम खंडशः समाकलन का फॉर्मूला बता देते हैं और उसको कैसे हल करेंगे वो बेसिक बताने के बाद आपका क्वेश्चन शुरू करते हैं। तो ध्यान से देखिए इस फॉर्मूले को, इस फॉर्मूले को मैं दो रूप में चेंज किया हूं आपको समझाने के लिए, और आपको याद कैसे करेंगे इसके लिए भी हम आपको बता देते हैं। खंडशः समाकलन फॉर्मूला या सूत्र, इसका फॉर्मूला है integration u v d x, मतलब पहला फलन और दूसरा फलन अगर दोनों का गुणा आएगा और डी एक्स इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा तो उसका फॉर्मूला कैसे यूज करेंगे, u integration v d x, u v का d x minus integration bracket में अवकलन करेंगे यू का, यू का अवकलन integration v d x और टोटल का डी एक्स। अगर ये चीजें समझ में नहीं आया यू भी का, ठीक है, अगर यू भी का समझ में नहीं आया तो हमारी भाषा में आइए, हम अपनी भाषा में कैसे इसको यूज करते हैं ये बताते हैं। प्रथम फलन द्वितीय फलन dx, तो प्रथम फलन द्वितीय का समाकलन माइनस समाकलन प्रथम का अवकलन द्वितीय का समाकलन dx, इस तरह से हम यूज करते हैं, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे द्वितीय का समाकलन है और यहाँ पे भी द्वितीय का समाकलन है, इसको याद कैसे करेंगे, समाकलन जो करेंगे वो द्वितीय का ही करना पड़ेगा, द्वितीय चाहे जो भी हो या फलन में द्वितीय का ही समाकलन करना पड़ेगा, अवकलन एक बार करना पड़ेगा प्रथम का और एक बार इस, इसको छोड़ देना है। और यहाँ पे integration जो लगा है इन टोटल का करने के बाद हल उसका टोटल का भी integration करना पड़ेगा। अब ये सारी प्रोसेस हम आपको बारी बारी से हल करके दिखाएंगे कैसे होता है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। थोड़ा सा हम ये एक बार और बता देते हैं कि कैसे मानेंगे कि प्रथम फलन किसको रखना है, सेकंड फलन किसको रखना है, ये भी थोड़ा सा हम यहीं पे बता देते हैं। इसको ध्यान से समझिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं। कैसे पता करेंगे प्रथम फलन उसको रखना है, द्वितीय फलन उसको रखना है। जैसे एग्जाम्पल एक्स साइन एक्स आ गया है, ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा साइन एक्स और एक्स पहले ये चेक करेंगे कि किसका समाकलन हमें आता है, क्योंकि अवकलन तो मुझे पता है सभी का आप कर लेंगे, अवकलन बहुत ही सरल होता है, आप कर लेंगे, लेकिन चेक करना इन दोनों में कि किसका समाकलन हम कर लेते हैं और किसका नहीं कर पाते हैं। तो जिसका नहीं करेंगे उसको बनाना है प्रथम, ठीक है, और जिसका कर लेते हैं उसका बनाएंगे सेकेंड।
समझ में आ गया? अगर फिर भी नहीं समझ में आया तो फिर से बता देते हैं। जैसे इसमें क्या यूज करेंगे, इसमें चाहे तो आप इसको प्रथम बनाइए और इसको सेकंड बनाइए, चाहे तो आप इसको सेकंड बनाइए, प्रथम बना सकते हैं, क्योंकि दोनों का आप समाकलन जानते हैं। लेकिन कुछ ऐसे कंडीशन होते हैं जिसमें आपको बनाना ही पड़ता है, जैसे x log x। अब देखिए log x का अवकलन जानते हैं लेकिन समाकलन आप नहीं जानते हैं, तो इसके लिए आपको बनाना पड़ेगा, log x को प्रथम ही बनाना पड़ेगा, क्योंकि log x का आप समाकलन नहीं जानते हैं और प्रथम अवकलन कर लेते हैं और यहाँ पे छोड़ भी सकते हैं। समाकलन उसी का करना है जिसका आप जानते हैं। तो ये चीजें समझ में आ गई होगी आपको। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो ये है आपके बुक से पहला क्वेश्चन प्रश्नावली 7.6 का। पहला क्वेश्चन है integration x sine x d x. तो देखिए इन दोनों में क्या दिख रहा है, गुणा का संबंध दिख रहा है और दोनों फलन हैं, तो हमें पता चल गया कि ये खंडशः समाकलन से लगाना है। उसका फॉर्मूला मैंने लिख दिया है, प्रथम फलन द्वितीय का समाकलन माइनस समाकलन प्रथम का अवकलन द्वितीय का समाकलन टोटल का समाकलन करना है। इस तरह से करेंगे। तो चलिए करते हैं, यहाँ से हल करते हैं। एक दो क्वेश्चन अगर आप समझ जाते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे इसको हल करना है। प्रथम पहले एक्स लिखना है, इंटीग्रेशन द्वितीय का समाकलन मीन्स साइन एक्स का dx, ये हो गया द्वितीय का समाकलन, माइनस इंटीग्रेशन लगाएंगे ब्रैकेट में d बाई डी एक्स प्रथम, तो लिखेंगे d बाई डी एक्स प्रथम क्या है हमारा x है, x हमारा प्रथम है, इंटीग्रेशन फिर द्वितीय का समाकलन करना है तो द्वितीय हमारा वही था साइन एक्स, ये हो गया dx, ब्रैकेट बंद और टोटल का dx। अब इसको हल करते हैं तो ये हो गया x, अब साइन एक्स का करेंगे तो मिल जाएगा minus cos x minus integration, अब इसके अंदर x का कर लेते हैं तो x का होता है वन, तो ये हो जाएगा वन इंटू यहाँ पे भी साइन एक्स का करेंगे तो वही चीजें मिलेगा माइनस कॉस एक्स, ये हो गया, और यहाँ पे dx। फिर देखिए ये हो जाएगा माइनस एक्स कॉस एक्स, ठीक है, ये हो गया, और माइनस इंटीग्रेशन, इसका गुणा कर देंगे तो ये माइनस जो है यहाँ पे चला जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस, तो लिखेंगे प्लस और ये कॉस एक्स डी एक्स, मतलब अब इसका हम करेंगे समाकलन, तो कर लेते हैं माइनस एक्स कॉस एक्स और प्लस इसका करेंगे इंटीग्रेशन तो हमें मिल जाएगा साइन एक्स और प्लस सी लगा दीजिए क्योंकि सभी का समाकलन मैंने कर लिया है, अचर पद के लिए हम सी लगाते हैं। तो ये हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। उम्मीद करते हैं पहला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझ में आ गया है। इसी तरह से सारे क्वेश्चन हम आपको बताएंगे। सेकंड क्वेश्चन देखिए, सेकंड क्वेश्चन है integration x sine three x d x. Formula मैंने लिख दिया वही चीजें, मैं बस दूसरा क्वेश्चन तक फॉर्मूला लिखूंगा, इसके आगे मैं नहीं लिखने वाला हूं क्योंकि दो क्वेश्चन आपको समझाने के लिए बेटर है। तो करते हैं प्रथम, प्रथम हम मानेंगे इसको, सेकंड बनाएंगे इसको, बना के करते हैं। तो प्रथम फलन द्वितीय का समाकलन sine three x d x minus integration प्रथम का अवकलन integration द्वितीय का समाकलन sine three x d x, total का ब्रैकेट बंद और डी एक्स। इसको हल करते हैं तो ये हो जाएगा एक्स, साइन थ्री एक्स का हमें करना है समाकलन, तो इसका समाकलन आप आगे कर चुके होंगे क्योंकि खंडशः समाकलन करने का मतलब है आपको समाकलन प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन आता होगा और ये प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन किया जाता है। यहाँ पे मैं डायरेक्ट आपको बताने वाला हूँ। तो इसका समाकलन हो जाएगा minus cos three x upon three, ये हो गया माइनस। अब यहाँ पे आएंगे integration, x का हो जाएगा वन इंटू वही चीज फिर लिखेंगे minus cos three x upon three और ये डी एक्स, ठीक है। इतना करने के बाद अब इसको हल करना है, तो चलिए हल कर लेते हैं बारी बारी से। तो ये हो जाएगा minus x cos three x upon three. अब इसका करना है हमें integration, किसका, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे हम एक बार और लिख लेते हैं कॉस थ्री एक्स और ये वन बाई थ्री को हम बाहर कर लेते हैं तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री और ये डी एक्स। अब देखिए आगे minus x by three cos three x plus one by three, cos three x का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा sine three x upon three और ये प्लस सी लगा देंगे, एक स्टेप और बढ़ा लेते हैं, minus x by three cos three x plus one by three sine x by sine three x by three गुणा करेंगे तो वन बाई नाइन आ जाएगा साइन थ्री एक्स और प्लस सी, ये हो जाएगा फाइनली इसका आंसर। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन integration x square e power x d x, तो इसको बनाएंगे प्रथम और इसको बनाएंगे सेकंड और इसका हम कर लेते हैं integration. तो प्रथम फलन द्वितीय का integration minus integration d by d x प्रथम का अवकलन हो गया और integration e power x d x और टोटल का डी एक्स। इतना करने के बाद इसको हम सॉल्यूशन कर लेते हैं। अब देखिए x square e power x का समाकलन करेंगे e power x minus integration x square का हो जाएगा two x into e power x का e power x in total का डी एक्स। फिर आगे देखिए x square into e power x minus, अब इस टू को हम करते हैं बाहर, integration x into e power x d x. अब देखिए यहाँ पे भी हमें दो चीजें मिल गया, दो फलन एक्स ई पावर एक्स, तो यहाँ पे भी हमें करना पड़ेगा खंडशः समाकलन। इसको बनाएंगे प्रथम और इसको बनाएंगे सेकंड, तो लिखेंगे पुनः खंडशः समाकलन करने पर, ठीक है। अब इसको पुनः करते हैं तो बाकी चीजों को छोड़ देते हैं। X square into e power x minus two, इसको बनाते हैं ब्रैकेट में, तो प्रथम फलन द्वितीय का integration माइनस integration प्रथम का अवकलन ई पावर एक्स द्वितीय का समाकलन और टोटल का dx, ठीक है। ये मैंने कर लिया। अब इसके बाद इसको सॉल्यूशन कर लेते हैं। X square into e power x minus two, अब ये हो गया x into e power x का ई पावर एक्स ही हो जाएगा, माइनस यहाँ पे वन आ जाएगा इसका one into e power x का ई पावर एक्स, तो लिख लेते हैं डायरेक्ट integration, ये हो जाएगा e power x d x. एक स्टेप और बढ़ा लेते हैं, x square into e power x minus, अब क्या करते हैं टू से मल्टीप्लिकेशन भी कर लेते हैं, तो पहले हम करेंगे two x power x into e power x minus इसका समाकलन करेंगे तो ये हो जाएगा ई पावर एक्स, यहाँ पे होगा प्लस क्योंकि ये माइनस भी खुलेगा ब्रैकेट तो हो जाएगा प्लस, तो सभी का integration मैंने कर लिया, तो फाइनली लगा देंगे प्लस सी, तो ये हो जाएगा यहाँ पे। अब देखते हैं क्या कॉमन दिख रहा है, इसमें ई पावर एक्स सभी में दिख रहा है, तो हम कर लेते हैं ई पावर एक्स को कॉमन, तो x square minus two x plus two plus c, ये हो जाएगा फाइनली इसका answer. Question number four, integration x log x d x. तो देखिए लॉग एक्स आ गया, इसका हम समाकलन करने में असमर्थ हैं, इसलिए हम इसको बनाएंगे प्रथम और इसको बनाएंगे सेकंड। ये ध्यान दीजिएगा, पहले आपको पता कर लेना है किसका हमें समाकलन आता है, जिसका समाकलन आता है उसको बनाएंगे सेकंड, जिसका नहीं आता है उसको बनाएंगे प्रथम। तो वही चीजें करेंगे, यहाँ मैं गलत कर रहा था, तो ये बनाएंगे प्रथम integration द्वितीय का minus integration d by d x प्रथम, तो प्रथम मैंने क्या बनाया है log x, integration x d x और इन टोटल का डी एक्स, ये मैंने फॉर्मूला लगा दिया। अब इसको हल करते हैं, तो ये हो जाएगा लॉग एक्स, इसका हो जाएगा x square upon two minus integration one by x log x का होता है अवकलन into x square by two in total का डी एक्स। फिर आगे देखिए लिख लेते हैं इसको आगे, x square upon two log x minus, ये एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा और वन बाई टू को बाहर कर लेते हैं और ये बचेगा केवल एक्स डी एक्स। फिर आगे देखिए x square upon two log x minus one by two x square by two और प्लस सी। एक स्टेप और बढ़ा लेते हैं, x square upon two log x minus one by four x square plus c. यहाँ तक तो मैंने कर लिया। अब देखिए इसके आगे भी अगर कुछ बढ़ाना चाहते हैं, जैसे, अ, एक्स बाई टू कॉमन करना चाहते हैं तो कर लेते हैं, नहीं तो यहाँ पे भी आप छोड़ सकते हैं। ये हो जाएगा आपका finally answer. Question number five, फाइव में क्या है, integration x log two x d x, तो सेम वही क्वेश्चन है, बस यहाँ पे टू एक्स दे दिया है। तो इसको बनाएंगे हम प्रथम और इसको बनाएंगे सेकंड, बना के करते हैं। तो प्रथम log two x integration x d x minus integration d by d x प्रथम हो गया प्रथम के लिए, integration द्वितीय x डी एक्स और इन टोटल का डी एक्स। फिर देखिए log two x into x square upon two, ये मैंने समाकलन कर दिया, माइनस integration, इसका हम करेंगे अवकलन, तो one by two x into, अब टू एक्स का भी अवकलन करेंगे तो मिल जाएगा केवल टू इंटू, अब इसका करेंगे समाकलन तो ये मिल जाएगा x square upon two in total का डी एक्स। फिर आगे देखिए एक्स स्क्वायर बाई टू पहले कर देते हैं, लॉग टू एक्स माइनस, अब ये देखिए टू से टू कैंसिल, एक्स से एक्स कैंसिल, मिल जाएगा क्या, वन बाई टू को बाहर कर लेते हैं और ये हो जाएगा केवल एक्स डी एक्स, तो लिख लेते हैं यहाँ पे एक्स डी एक्स। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, इसका करते हैं समाकलन, x square upon two log two x minus one by two x square by two और प्लस सी। फाइनली इसका आंसर जो आ जाएगा x by x square by two log two x minus one by four x square और प्लस सी, ये हो जाएगा इसका answer. Question number six, integration x square log x d x, ये क्वेश्चन है, तो हम इसको फिर से बनाएंगे प्रथम और इसको बनाएंगे सेकेंड, तो कर लेते हैं log x integration x square d x minus integration d by d x log x integration x square d x और टोटल का डी एक्स, ये हो गया इसके फॉर्मूले के अनुसार। अब log x इसका हो जाएगा x पावर तीन अपान तीन माइनस integration ये one by x into x power three upon three total का डी एक्स। आगे तो यहाँ पे x पावर तीन बटे तीन लॉग x माइनस, अब देखिए x से x कैंसिल हो जाएगा, वन बाई थ्री को बाहर करेंगे, मिल जाएगा x स्क्वायर डी एक्स। फिर आगे देखिए क्या है, x पावर तीन बटे तीन log x minus one by three x power तीन बटे के तीन और प्लस सी। फिर आगे x पावर तीन बटे के तीन log x minus one by nine x power three plus c, ये हो जाएगा इसका answer. Question number seven, Question number seven, integration x sine inverse x d x, ये है क्वेश्चन। अब क्या करना है, हमें बनाना है इसको प्रथम और इसको सेकंड। इसको बनाने के लिए हम इसको इस तरह लिख भी सकते हैं, sine inverse x into x d x, क्योंकि इसको प्रथम बनाना है इसको सेकंड, तो इस तरह से कर भी सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले sine inverse x integration x d x minus integration d by d x sine inverse x integration x d x total का डी एक्स। ये मैंने कर लिया इसका फॉर्मूला। फॉर्मूला लगाने के बाद अब हमें सरल करना है, कर लेते हैं। Sine inverse x into x square upon two minus integration sine inverse x का जो अवकलन होता है, तो इसका अवकलन हम यहाँ पे डायरेक्ट कर लेते हैं, वो होता है one upon root one minus x square, ये होता है इसका अवकलन। फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। और ये हो जाएगा x square upon two in total का डी एक्स। फिर आगे देखिए x square upon two sine inverse x minus, अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जो दिख रहा है इसका हमें करना है समाकलन। अब कैसे करेंगे ध्यान दीजिएगा। अब इसके लिए ये जो एक्स स्क्वायर है उसमें हमें एक जोड़ना पड़ेगा और एक घटाना पड़ेगा ताकि हम समाकलन करने में सही से कर, कर ले समाकलन। देखिए कैसे, इस तरह से एक माइनस घटाएंगे और एक जोड़ेंगे ताकि इसमें कोई भी पर आ, कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। करने के बाद देखिए ये जो माइनस था इसको प्लस भी बनाएंगे क्योंकि यहाँ पे मैंने माइनस एक्स स्क्वायर यूज किया है। और हर में लिख लेते हैं जो हमारा दिया गया है, हर में ये वन बाई टू को बाहर कर लेते हैं, root one minus x square और इन टोटल का डी एक्स। समझ में आ गया होगा आपको, नहीं आया तो फिर से समझ लीजिए। यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये जो एक्स स्क्वायर है इसमें एक जोड़ा है और एक घटाया है, लेकिन एक्स स्क्वायर के पहले मैंने माइनस लगाया तो इस माइनस को कवर करने के लिए मैंने यहाँ पे प्लस लगा लिया, ये माइनस था और ये वन बाई टू को मैंने यहाँ कर लिया। अब करते हैं हम इसको अलग अलग integration. X square upon two sine inverse x plus one by two को बाहर कर लेते हैं, integration वन अपान इसको कर लेते हैं root one minus x square, ये हो जाएगा पहले के लिए। और दूसरे के लिए क्या कर लेते हैं, यहाँ पे वन माइनस एक्स स्क्वायर को ही ले लेते हैं दोनों साथ में। अब minus integration one upon root one minus x square d x. ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। इस वन माइनस एक्स स्क्वायर के साथ मैंने एक पहला ले लिया और माइनस वन अपान के साथ दूसरा ले लिया, तो दोनों अलग अलग मैंने integration यहाँ पे करना है। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करने के लिए हम थोड़ा सा रफ कार्य का यूज कर लें या स्टेप बाय स्टेप करें, तो हमें नहीं लग रहा कि रफ कार्य करेंगे तो आपको समझ में आएगा, स्टेप बाय स्टेप करते जाते हैं। X square upon two sine inverse x plus one by two देखिए यहाँ पे integration one minus x square upon root one minus x square, इसमें हमें प्रमेय गुणांक करना है, वन माइनस एक्स स्क्वायर से ऊपर नीचे गुणा करना है। फिर इधर देखिए integration one upon one minus x square d x, ये फॉर्मूला होता है किसका, साइन इनवर्स एक्स का, तो इसका समाकलन हो जाएगा साइन इनवर्स एक्स। ठीक है, ये मैंने इसका समाकलन कर लिया है, बस वन बाई टू से अभी मल्टीप्लाई करना है। चलिए अब इसको थोड़ा सा हल करके इसका भी इंटीग्रेशन कर लेते हैं। X square upon two sine inverse x plus one by two integration, यहाँ पे देखिए अगर इसका गुणा करेंगे तो करड़ी से करड़ी कट जाएगी, बचेगा वन माइनस एक्स स्क्वायर, और वन माइनस एक्स स्क्वायर से काट देंगे तो हमें बचेगा root one minus x square d x minus one by two भी यहाँ पे लगा लेते हैं, क्योंकि वन बाई टू एक बार इसमें मल्टीप्लिकेशन कर लिया और एक बार इसमें one by two sine inverse x, ये हो गया। अब इसका हम करेंगे समाकलन, किसका, root one minus x square d x का, इसका समाकलन करके हम आपको दिखा देते हैं। अब देखिए ये जो इंटीग्रेशन करना है हमें यहाँ पे, इसको ध्यान दीजिएगा, इसके लिए एक फॉर्मूला आता है, उस फॉर्मूले को हम यहाँ पे लिख लेते हैं ताकि आपको समझ में आ सके। वो फॉर्मूला कौन सा होता है, फॉर्मूला का मैंने एक वीडियो बनाया था, वो फॉर्मूला नंबर 26 पे आएगा, आप देख सकते हैं, अगर है तो, नहीं है तो हम आपको यहाँ पे लिख कर दिखा देते हैं। वो फॉर्मूला है integration root a square minus x square d x. इसका जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है x by two integration a square minus x square plus a square upon two sine inverse x by a, ये होता है फॉर्मूला। तो यहाँ पे यही चीजें हमें देखने को मिल रहा है। देखिए a square minus x square, a square minus x square, ये भी रूट है, ये भी रूट है, तो इसके स्थान पे हमें ये चीजें यूज करना है, तो वो कर लेते हैं और बाकी तो हमारा फाइनली हो चुका है। चलिए करते हैं। तो देखिए मैंने ये फॉर्मूला अप्लाई कर लिया है, कैसे ये बता देते हैं। तो बाकी यहाँ से यहाँ तक तो मैंने इसको छोड़ दिया है, वन बाई टू को बाहर कर लिया और यहाँ पे इसका फॉर्मूला कैसे लगाया देखिए, एक्स बाई टू, तो ये हो गया एक्स बाई टू और रूट, ये जो फॉर्मूला है a square minus x square, तो ए की वैल्यू है वन, तो लिखेंगे one minus x square plus a square by two, तो ए स्क्वायर ए का मान वन है, one by two, sine inverse x कैसे आया, sine inverse x upon a है, ए की वैल्यू वन है, तो ये हो गया x upon a, one, one नहीं लिखेंगे, माइनस और बाकी चीज़ें मैंने क्या छोड़ा है, minus one by two sine inverse x, तो ये चीज़ें यहाँ पे लिख लिया। सभी का इंटीग्रेशन होने की वजह से मैंने यहाँ पे प्लस ही लगा लिया। अब मुझे क्या करना है, वन बाई टू को इसमें गुणा करना है और एक बार इसमें गुणा करना है, उसके साथ साथ इसके कैलकुलेशन करके छोड़ देना है, वो हमारा हो जाएगा समाकलन। चलिए इसको कर लेते हैं।
तो देखिए मैंने क्या किया, वन बाई टू को मल्टीप्लिकेशन कर दिया तो एक्स बाई फोर ये छोड़ दिया, और यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन किया one by four sine inverse x और बाकी को मुझे छोड़ दिया, और यहाँ पे ब्रैकेट को भी मैंने हटा दिया। अब करने के बाद देखिए क्या करना है, इसको हल करना है। तो देखिए one by four sine inverse x minus one by two sine inverse x, यहाँ पे one by two sine inverse x अगर कॉमन कर लेते हैं तो हमें क्या मिलेगा, मिल जाएगा one by two minus one, और उसको हल करेंगे तो हमें जो मिल जाएगा, हम यहाँ पे लिख लेते हैं direct sine inverse x plus x by four root one minus x square, और इसको जो हल करेंगे तो मिल जाएगा हमें minus one by four sine inverse x plus c. आप इसको हल कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ तक हो गया। अब देखिए यहाँ पे इसमें से हम कॉमन कर सकते हैं, कॉमन करते हैं क्या, वन बाई फोर कॉमन करते हैं, वन बाई फोर और साइन इनवर्स एक्स, इसको कॉमन करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, मिल जाएगा two x square minus one, ये चीज़ें मिल जाएगा, बाकी चीज़ों को मैं छोड़ देता हूँ, plus x root one minus x square upon four और ये प्लस सी, ये हो जाएगा इसका finally answer. Question number eight, question number eight integration x tan inverse x d x, तो इसको भी हम बनाएंगे प्रथम और इसको बनाएंगे सेकंड, कर लेते हैं। Tan inverse x integration x d x minus integration d by d x tan inverse x integration x d x total का डी एक्स। करने के बाद अब हल करते हैं, ये हो जाएगा tan inverse x x square upon two minus integration, इसका होता है one upon one plus x square, ये होता है अवकलन, और into x square upon two ये हो गया समाकलन, और ये टोटल का डी एक्स। करने के बाद देखिए अब इसको अलग अलग कैसे करेंगे, टेन इनवर्स एक्स यहाँ पे एक्स स्क्वायर अपान टू पहले कर लेते हैं माइनस, अब इसमें क्या करना है, एक्स स्क्वायर के बाद अब ये चीज़ें बनाने के लिए एक बार हम जोड़ते हैं और एक बार घटा लेते हैं, बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर और ये वन बाई टू बाहर कर लेते हैं, one by two in total का डी एक्स। फिर देखिए x square upon two tan inverse x minus one by two को बाहर कर लेते हैं, integration x square plus one upon x square plus one, ये पहले के लिए ले लेते हैं और यहाँ दूसरे के लिए हम plus use minus use use करेंगे क्योंकि ब्रैकेट नहीं खोला है मैंने, one upon one plus x square d x, ठीक है, ये हो गया टोटल ब्रैकेट क्लोज। फिर देखिए x square upon two tan inverse x minus, अब ब्रैकेट भी खोल लेते हैं, ये हो जाएगा कैंसिल, ये हो जाएगा डी एक्स केवल, तो one by two d x का समाकलन करेंगे तो केवल एक्स, और ये हो जाएगा प्लस माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला होता है और प्लस सी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये फाइनली इसका आंसर हो जाएगा।
यहाँ पे एक मिस्टेक भी है, ये वन बाई टू इसमें भी गुणा हुआ है और इसमें नहीं हो पाया, इसलिए हम यहाँ पे इसमें गुणा भी करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन से हम शुरू करेंगे भाग टू में।
तो ये हो जाएगा इसका।
तो भाग टू को देखने के लिए वीडियो के अंत में नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करें, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं भाग नाइन, उसके लिए नेक्स्ट वीडियो में शुरू करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।